दोस्तों नमस्कार आज हम जनकल्याण के लिए गले में खरास की समस्या को ठीक करने वाले बहुत ही आसान से गरेलू पाई के बारे में जानकारी देंगे इन गरेलू पाई का परियोग करने से गले की खरास की प्रोबलम में बहुत ही जल्दी फाइदा देखने को मिलता है और सबसे अच्छी बात यह है कि इन गरेलू पाई के परियोग करने से एक खुराक में ही असर दिखना सुरू हो जाता है सबसे पहले गले में खरास होने के कारण के बारे में समझना बहुत ही जरूरी है ताकि बार-बार गले में खरास होने की समस्या से सामना नहीं करना पड़े मौसम बदलते ही सबसे ज़्यादा लोग जिस चीज से परिसान रहते हैं वो है गले में खरास का होना गले में खरास की कई वज़े हो सकती है जैसे चिकनाई, खटी, ठंडी चीजों के सेवन से गले में खरास हो जाती है कई बार लोग दूप से आते ही ठंडा पानी पी लेते हैं जो नुकसान दैक साबित होता है और परिणाम सोरूप गले में खरास की प्रोब्लम हो जाती है इसके अलावा गले में इंफेक्शन की वज़े से भी गले में खरास की दिकत होने लगती है ऐसे में कुछ गरेलू पाई करने से आपको बहुत जल्दी गले में खरास की प्रोब्लम से चुटकारा मिल सकता है और अब जान लेते हैं गले में खरास की समस्या को ठीक करने वाले बहुत ही आसान से गरेलू पाई के बारे में गले में खरास होने पर सबसे आसान तरीका है नमक के गुन्वुने पानी से गरारे करना नमक एंटी बेक्टिरियल होता है जिस से गले की खरास की समस्या में जल्दी आरा मिलता है इसके लिए बस आप एक सोथाई चमस नमक एक गिलास गुन्गुने पानी में डाल कर इस नमक वाले पानी के दिन में तीन चार बार गरहरे करने से गले की खरास में राहत मिल जाती है अगला गरेलू पाई एक कप पानी में तीन काली मिरच और चार पांच तुलशी की पतियों को वाल कर काड़ा बना लें और इस काड़े को पियें इससे गले की खरास में बहुत जल्दी फाइदा देखने को मिलता है और अगला गरेलू पाई भी जान लेते हैं एक गिलास पानी में एक छोटा टुकुडा अदरक कूट कर साथ में आदा चमच जीरा डाल कर पांच मिनट तक उबलने के बाद इसे ठंडा होने पर चान कर रख लें और हलका गुनगुना करके दिन में दो बार पीने से गले की खरास में जबरदस्ट फाइदा देखने को मिलता है अगला एक गरेलू पाई और जान लेते हैं गले की खरास में हल्दी वाला दूद भी रामण काम करता है हल्दी और सद्य गुनों से बरपूर होती है थोड़ा सा हल्दी पाउडर को एक गिलास गरम दूद में मिला कर पीने से गले की खरास के अलावा सुजन और दर्द में भी आराम मिलता है गले की खरास में ये गरेलू उपाई बहुत ही बहतरिन रिजर्ट देते हैं आपकी सुईधार के लिए कई उपाई बताए गए हैं आपको सरल लगे उसी गरेलू उपाई का आप परियोग कर सकते हैं दोस्तों उमीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगेगी इसी कामना के साथ इस वर आपको सुखी और निरोगी रखें आपने मुझे कीमती समय दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अरियों तत्सक्त